ओम शांति। Good morning. आज हम अव्यक्त बाप दादा के 18 तारीख के महावाक्य सुनेंगे, जिसमें बाबा ने हिम्मत के आधार से परमात्मा मदद का अनुभव करने वाले हम ब्राह्मण आत्माएं हैं और उससे सदा सफलता है। तो बाबा ने पहले बच्चों के हिम्मत, उमंग और उल्लास को कि सभी बच्चे बहुत हिम्मत और उल्लास में चल रहे हैं। उसके बाद बाबा ने संगम युग का महत्व बताया। ये नया युग है ही हिम्मत के आधार पर परमात्मा द्वारा सफलता प्राप्त करने का युग। ये उड़ती कला का युग है, ये सर्व प्राप्तियां करने का युग है, उमंग और उल्लास से उड़ने का युग है। तो इस युग के महत्व को बाबा ने बताया। सार ये है कि हमारी हिम्मत के आधार पर बाबा की मदद है और उसमें संपूर्ण सफलता है। होगा या नहीं होगा, बाबा ने कहा ये सोच नहीं सकते हैं, हुआ ही पड़ा है, क्योंकि इस युग को वरदान है असंभव को संभव करने का। लेकिन मूल शब्द क्या रहा, आधार क्या रहा? हिम्मत। अच्छा, तो हम हर परिस्थिति में विजयी हैं। इसकी ओरिजिनल डेट है, नए वर्ष पर बाबा ने चलाई है, इकतीस बारह नाइन्टी एट। हिम्मत के आधार पर स्वयं को मेहनत मुक्त सदा विजयी अनुभव करो। आज नवयुग रचता बाप दादा अपने अति स्नेही सदा सहयोगी और अति समीप बच्चों को नवयुग, नव जीवन और नव वर्ष की मुबारक दे रहे हैं। चारों ओर के बच्चे अति स्नेह से बाप दादा को दिल में सन्मुख रख मुबारक ले रहे हैं। समझा? बाबा ने दी और सभी बच्चों ने बाबा को दिल में सन्मुख रख करके मुबारक ली। बाप दादा बच्चों के नए वर्ष के उमंग और उत्साह को देख हर्षित हो रहे हैं। मेजोरिटी बच्चे चाहे दूर बैठे हैं चाहे समीप बैठे हैं, सभी के मन में यही उमंग और उत्साह है कि इस नए वर्ष में नवीनता करके ही दिखाएंगे। नया वर्ष शुरू हो गया ना, अभी हमारे लिए दो मा-, मास हुआ ना नए वर्ष को भी, तो बच्चों के दिल में क्या उमंग और उत्साह है? हम नवीनता करके ही दिखाएंगे। किसमें? चाहे स्वपरिवर्तन में, चाहे सेवा की सफलता में, चाहे हर आत्मा को शुभ भावना, शुभ कामना द्वारा परिवर्तन करने में। समझा? तो बाबा कहता है परिवर्तन करने में उमंग भी अच्छा है, उत्साह भी बहुत अच्छा है। ये परिवर्तन हम करके ही दिखाएंगे। साथ साथ हिम्मत भी यथाशक्ति है। समझा? उमंग उत्साह सबको बाबा ने बताया, लेकिन हिम्मत यथाशक्ति है। बाप दादा ऐसे हिम्मत वाले बच्चों को एक संकल्प के पीछे कितनी मदद करते हैं?
बाबा ने कहा एक संकल्प के पीछे पदम गुणा मदद अवश्य करते हैं, लेकिन पहला क्या आया? हिम्मत का एक संकल्प। हिम, इसलिए हिम्मत से सदा आगे बढ़ते चलो। विघ्न आएंगे, परिस्थितियां आएंगी, बातें आएंगी, ये सब नीचे की चीजें हैं। हम बच्चों को क्या करना है? हिम्मत से सदा आगे बढ़ते चलना है। कभी भी स्वप्रति व अन्य आत्माओं के प्रति हिम्मत को कम नहीं करना। ये डायरेक्शन, स्वप्रति अथवा अन्य आत्माओं के प्रति हिम्मत को कम नहीं करना। हिम्मत कम कैसे नहीं करना?
वो क्या तो गुजरता ही नहीं है, इसको तो बार बार कैसे मिलेगा।
हाँ,
ज्ञान देते हैं लेकिन कोई लेता नहीं है, तो बार बार मेहनत क्या करे इसके पीछे।
हम्म। उनके पीछे मेहनत क्या करें, वो भी है। मना ये नहीं कर सकता है, ये कैसे होगा, ये ऐसा ही है। अच्छा, ये क्या है? हिम्मत को कम करना है। बाबा कहता है कैसा भी है लेकिन असंभव संभव होगा। हमें अपनी हिम्मत को नहीं छोड़ देना है कि ये नहीं हो सकता है। पॉजिटिव, और पॉजिटिव में भी आज तो बाबा कह रहा है हुआ ही पड़ा है, इतना पॉजिटिव दिखाई दे रहा है असंभव, लेकिन हम इतना दृढ़ निश्चयी हैं, हुआ ही पड़ा है, होना ही है, क्योंकि बाबा ने कहा इस युग को ये वरदान है, इसलिए होना संभव है, सहज है। तो बाबा कहते हैं स्वयं प्रति व अन्य आत्माओं के प्रति हिम्मत को कम नहीं करना, क्योंकि ये नव युग है ही हिम्मत रखने से उड़ने का युग। हिम्मत रखने से उड़ने का युग, वरदानी युग, पुरुषोत्तम युग, डायरेक्ट विधाता द्वारा सर्व शक्तियां वर्षे में सहज प्राप्त होने का युग।
अच्छा, डायरेक्ट विधाता द्वारा सर्व शक्तियां सहज वर्षे में प्राप्त होने का युग। अभी इस पर सोचो, ये वरदान है कि बाबा से जो डायरेक्ट विधाता हमारे सामने है तो सहज ही सर्व शक्तियां बाबा से मिलने का वरदान है समय को। सहज प्राप्त होने का युग। इसलिए इस युग के महत्व को सदा स्मृति में रखो। कोई भी कार्य आरंभ करते हो, चाहे स्वपुरुषार्थ, चाहे विश्व सेवा, सदा हिम्मत और बाप दादा की मदद द्वारा निश्चय है ही कि स्वपुरुषार्थ में व सेवा में सफलता हुई ही पड़ी है। समझा? कई बार कहते हैं करना तो चाहती हूँ पुरुषार्थ, लेकिन कर नहीं पाते हैं, हो नहीं पाता है। तो आज बाबा क्या वरदान दे रहा है? चाहे स्वपुरुषार्थ या विश्व सेवा के प्रति सफलता हुई ही पड़ी है। फिर से रिपीट करें, आधार क्या है? हिम्मत। मेरे से ये पुरुषार्थ नहीं होगा तो कौन करेगा? इसलिए स्वपुरुषार्थ में भी अपनी कमजोरियों के कारण, स्वभाव संस्कार के कारण कई बार अंदर से दिल शिकस्त होते हैं। करते तो हैं, जितना होता है उतना कर लेते हैं, नहीं होता है तो हम क्या करें। आज उन सब कमजोरियों को बाबा ने उड़ा दिया। बाबा क्या कह रहा है? सफलता हुई पड़ी है। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट विधाता से हमें सर्व शक्तियां सहज वर्षे में प्राप्त हुई हैं। हमने मांगी नहीं है, हमें वर्षा मिला है। वर्षे पर हर एक का अधिकार होता है। तो बाबा ने कहा स्वपुरुषार्थ में व सेवा में सफलता हुई पड़ी है, होना ही है। असंभव संभव होना ही है।
क्यों? वरदान है, हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। बाबा ने कहा क्योंकि युग ही सफलता का है। जैसे प्रकाश है तो अंधकार कहाँ से होगा? दिन है ना, तो प्रकाश है। ऐसे ही असफलता नहीं हो सकती क्योंकि युग ही सफलता का है। तो बाबा ने कहा असंभव संभव होने का युग है। पहला का सफलता का युग है, दूसरा कहा असंभव संभव होने का युग है। इसलिए होगा या नहीं होगा, कैसे होगा, इसका क्वेश्चन आप ब्राह्मण आत्माओं के लिए है ही नहीं। सुना, क्वेश्चन ही नहीं है, होगा या नहीं होगा, ये क्वेश्चन आप ब्राह्मण आत्माओं के लिए है ही नहीं। अभी सोचो कितना गहराई से हमें इस आत्मा को पढ़ाना है कि ये सफलता हुई पड़ी है, ये नहीं हो सकता है, ये हम संकल्प भी नहीं कर सकते हैं। फिर हम क्या कहते हैं, दिखाई देता है ना तब तो कह रहे हैं। और बाबा दिखाई देने में भी क्या कह रहा है, असंभव भी संभव हुआ पड़ा है।
संभव हुआ पड़ा है।
और बाबा ने करके भी दिखाया ना, क्या बा, काले बादल थे, कितना विरोध था, लगता था कि इस कलयुगी तमो प्रधान दुनिया के अंदर इतने पवित्र और योगी बच्चे बाबा तैयार कर लेगा। बाबा को दिखाई देता था। श्री बाबा ने कहा है हुआ पड़ा है, होना ही है। और अभी भी बाबा नहीं कहता बच्चे विनाश होना ही है, नई दुनिया आनी ही है, जिसको जो चाहिए संकल्प चलाए, लेकिन भगवान के ये महावाक्य हैं, ये हुआ ही पड़ा है।
आनी है।
इतना हमें अपने में हिम्मत चाहिए। तो बाबा ने कहा इसका क्वेश्चन ही इस युग में आप ब्राह्मण आत्माओं के लिए नहीं है। ब्राह्मणों की जन्म पत्री में सफलता उसका जन्म सिद्ध अधिकार है।
जन्मपत्री।
जन्म पत्री में ही है, इसलिए कोई मिटा नहीं सकता। कहते हैं ना इसकी जन्म पत्री में ये लिखा है, इसलिए होना ही है। तो हमारी इस अलौकिक जन्म पत्री में क्या लिखा है?
सफलता।
हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। अधिकारी आत्माओं को ये सोचने की आवश्यकता नहीं है, वर्षा मिलना ही है।
तो नए वर्ष में ये विशेष स्मृति इमर्ज करो। अब नए वर्ष के लिए होमवर्क दे रहा है, ये विशेष स्मृति इमर्ज करो कि सब तरफ से सफलता मुझ श्रेष्ठ ब्राह्मण आत्मा का अधिकार है ही। सब तरफ से सफलता मुझ ब्राह्मण आत्मा का श्रेष्ठ अधिकार है ही। चाहे लौकिक हो, चाहे अलौकिक हो, पुरुषार्थ हो, सेवा हो, व्यवहार हो, जो भी, सब तरफ से बाबा कह रहा है सफलता है ही। इस वर्ष में ये संकल्प इमर्ज करो, क्योंकि बीज संकल्प है। अगर संकल्प रूपी बीज शक्तिशाली बोया हुआ है तो ऑटोमेटिक सफलता मिलनी ही है, हुई पड़ी है। तो बाबा ने कहा सब तरफ से सफलता ब्राह्मण आत्मा का अधिकार है ही। इस निश्चय से, रूहानी नशे से उड़ते चलो। अभिमानी नशा नहीं, मुझे तो बहुत सिद्धि मिलती है, मैं तो ये हूँ, मैं तो ये हूँ, अभिमानी नशा नहीं, रूहानी नशा। निश्चय बुद्धि सदा हर कार्य में विजयी हैं ही। विजय का तिलक सदा ही मस्तक पर चमक रहा है। देखो अपने मस्तक पर हरेक विजय का तिलक मस्तक पर चमक रहा है। इसलिए इस वर्ष को सदा विजयी वर्ष अनुभव करते चलो। ऐसा निश्चय और नशा है। डबल विदेशियों को है, डबल विदेशी होशियार हैं। बाबा ने कहा डबल विदेशी होशियार हैं, तो सबने हाथ हिलाया। बाबा कहता है बहुत अच्छा, तिलक नजर आ रहा है। और भारतवासी तो हैं ही भाग्यवान। क्यों? क्यों भारतवासी भाग्यवान हैं? भगवान भारत में आए हैं। बाबा ने कहा भारत की धरणी ही भाग्यवान।
इसलिए चाहे विदेशी चाहे भारतवासी, दोनों ही भाग्य विधाता के बच्चे हैं। इसलिए हर ब्राह्मणात्मा विजयी बच्चा है। सुना, चाहे कोई भी बच्चा है, हर ब्राह्मण बच्चा विजयी बच्चा है। सिर्फ फिर से पक्का करा रहा है, क्या करो? सिर्फ हिम्मत इमर्ज करो। हिम्मत समाई हुई है क्योंकि मास्टर सर्वशक्तिवान हो, ऐसे हो ना। तो सभी ने हाथ हिलाया। बाबा ने कहा हाथ बहुत अच्छा हिलाते हो। अभी मन में भी सदा हिम्मत का हाथ हिलाते रहना। अच्छा हाथ हिलाया, ऐसे मन में भी हिम्मत का हाथ हिलाते रहना। बाप दादा को खुशी है, नाज है, केवल खुशी नहीं, नाज है। क्या नाज है? मेरा एक एक बच्चा अनेक बार का विजयी है। एक एक बच्चा अनेक बार का विजयी है। एक बार नहीं, अनेक बार की विजयी आत्माएं हो। तो कभी ये नहीं सोचना पता नहीं क्या होगा। सुना, इस शब्द को आज अपनी डिक्शनरी में से निकाल दो, चेक दो डायरी में बुद्धि की, होगा या नहीं। तो बाबा ने कहा, क्या कहा? ये कभी नहीं सोचना पता नहीं क्या होगा। होगा शब्द नहीं लाना। पढ़ा रहा है बाबा, होना शब्द नहीं लाना। विजय है और सदा रहेगी। फिर कह करके बाबा पूछ रहे हैं, सब पक्के हैं? पक्के हैं? हाँ जी बोलो। तो क्यों ठंडा ठंडा बोला? हम्म? तो बाबा ने कहा बहुत अच्छा, अभी फिर वहां जाकर ऐसा कमजोर समाचार नहीं लिखना कि दादियां बाबा माया आ गई। हम्म, ऐसे नहीं लिखना। माया जीत है, हम नहीं होंगे और कौन होगा। ये रूहानी नशा इमर्ज करो, सिखा भी रहा है साथ साथ, इसको इमर्ज रखो।
और और कार्य में मन और बुद्धि बिजी हो जाती है ना, तो ये नशा मर्ज हो जाता है। दूसरी बातों में चले जाते हैं ना, तो ये नशा मर्ज हो जाता है। लेकिन बीच बीच में चेक करो कि कर्म करते हुए भी ये विजयीपन का नशा, रूहानी नशा है।
कर्म करते।
कर्म करते हुए बीच बीच में सारा दिन इस बात को चेक करो कि मुझे ये रूहानी नशा है। कौन सा रूहानी नशा? विजय का। हम विजयी हैं। तो बाबा ने कहा निश्चय होगा तो नशा जरूर होगा। निश्चय की निशानी नशा, और नशा है तो अवश्य निश्चय है। दोनों का संबंध है, निश्चय और नशा। तो उसकी ऑटोमेटिक खुशी होगी, ये हुआ पड़ा है, अच्छा है ये, फिर उनको वही अच्छा दिखाई देता है। तो जो अच्छा दिखाई देता है उसकी खुशी होती है। और जब संशय होता है होगा या नहीं होगा, ऐसे हो गया ऐसे हो गया, तो संशय में भय दिखाई देता है। बाबा ने कहा दोनों का संबंध है, इसलिए अभी 99 में अपना नशा सदा ही मर्ज रखना तो अभूल हो जाएंगे। नया वर्ष शुरू हुआ ना, 99, 88, 98 के एंड की मुरली है ना, तो बाबा कहता है 99 में अपना नशा इमर्ज रखना तो अभूल हो जाएंगे, न भूल होगी न मेहनत होगी। नशा रखने से न भूल होगी न मेहनत होगी। बाप दादा ने पहले भी कहा है, जब बाप दादा बच्चों को मेहनत करते हुए देखते हैं, युद्ध करते हुए देखते हैं, तो बच्चों की मेहनत करना बाप को अच्छा नहीं लगता है। इसलिए इस नव वर्ष, नए वर्ष को कैसे मनाएंगे? मुक्ति वर्ष मनाया, निगेटिव वेस्ट को समाप्त किया, तो ये वर्ष ऑटोमेटिक मेहनत मुक्त वर्ष हो जाएगा। निगेटिव को और वेस्ट को, इसको समाप्त किया तो ये वर्ष मुक्त वर्ष हो जाएगा। सब मौज में रहने वाले, मेहनत करने वाले नहीं। तो बाबा पूछ रहे हैं, मौज अच्छी लगती है या मेहनत अच्छी लगती है?
बहुत अच्छी।
पिछले संडे भी बाबा ने बताया कि बाप से सेवा।
से और परिवार से मोहब्बत है तो मेहनत से छूट जाएगी।
तो पूछ रहा है अभी क्या अच्छी लगती है जयंती भाई? मोहब्बत। मेहनत अच्छी नहीं लगती है, और अगर सच में मोहब्बत है तो मेहनत हो ही नहीं सकती है, वो निशानी है। हाँ? मौज अच्छी लगती है ना, तो ये वर्ष मन में संकल्प में भी मेहनत से मुक्त हो। ये वर्ष सारा कह रहा है बाबा, मन में संकल्प में मेहनत से मुक्त। किसी भी बात में हम ये महसूस नहीं करेंगे मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है। ये बाबा जैसे वरदान दे रहा है, मेहनत से मुक्त, सब सहज, बाबा से मोहब्बत है। तो बाप दादा के पास बच्चों के पत्र व चिट्ठियाँ बहुत अच्छे अच्छे हिम्मत की आई हैं कि हम अब से 108 की माला में अवश्य आएंगे। तो बाबा ने कहा बहुतों के अच्छे अच्छे उमंग के पत्र भी आए हैं और रूरिहान में भी बहुतों ने बाप दादा को अपने निश्चय और हिम्मत का अच्छा समाचार दिया है। कि उन्होंने बाबा को पत्र लिख करके चिट्ठियां रखी हैं बाबा के सामने। किसी ने बाबा से रूरिहान में बातचीत की है कि बस बाबा हम इस वर्ष में ऐसा पुरुषार्थ करके दिखाएंगे। बाप दादा ऐसे बच्चों को कहते हैं, बाप ने आप सबके बीती को बिंदी लगा दिया। जब बच्चों ने कहा तो बाबा ने भी क्या कहा, जो भी हमसे हुआ जैसा हुआ उस बीती को बिंदी लगा दिया। इसलिए बीती को सोचो नहीं। चलो हम भी बिंदी लगा दें बाबा, पुराना वर्ष में जो भी हुआ वो बिंदी, अब नए उमंग और हिम्मत उत्साह के साथ विजयी बन करके आगे बढ़ेंगे।
हिम्मत से ही विजयी बनेंगे, हिम्मत से ही विजयी बनेंगे, नामुमकिन को भी मुमकिन करेंगे, नामुमकिन को भी मुमकिन करेंगे। हिम्मत है जहाँ, मदद है वहाँ, माँ बाप के साथ से ही आगे बढ़ेंगे। मेहनत से अब मुक्त होकर हम वरदानों से उड़ते रहेंगे। हिम्मत से ही विजयी बनेंगे, नामुमकिन को भी मुमकिन करेंगे। निशे है नशा है रूहानी, माथे पर है विजय की निशानी। कई बार विजयी बने हैं, कल्प कल्प की है कहानी। विजयीपन की स्मृति से सदा ही मौज में हम जीते रहेंगे। हिम्मत से ही विजयी बनेंगे, नामुमकिन को भी मुमकिन करेंगे। हर दिन लागे नया नया, लागे नई नई सुबह शाम। जब से बाबा हमें मिल गए हैं, लागे नया ये सारा जहान। बांटे दिल खुश मिठाई सभी को, दिव्य गुणों की सौगात देंगे। हिम्मत से ही विजयी बनेंगे, नामुमकिन को भी मुमकिन करेंगे।
दिल से देते चले हम दुआएं, दैवी दुनिया की याद दिलाए। स्नेह के बोल ही बोले सदा, सबको उड़ते कला में झुलाए। अब जमा करके सारे खजाने, सबको सहयोग देते रहेंगे। हिम्मत से ही विजयी बनेंगे, नामुमकिन को भी मुमकिन करेंगे। हिम्मत है जहाँ, मदद है वहाँ, माँ बाप के साथ से ही आगे बढ़ेंगे। मेहनत से अब मुक्त होकर हम वरदानों से उड़ते रहेंगे। हिम्मत से ही विजयी बनेंगे, नामुमकिन को भी मुमकिन करेंगे।
ओम शांति। तो बाबा ने क्या कहा? बाप ने आप सबके बीती को बिंदी लगा दिया, इसलिए बीती को सोचो नहीं। ऐसा हुआ, ऐसे हुआ, इस कुछ भी सोचो नहीं। अब जो हिम्मत रखी है, हिम्मत और मदद से आगे बढ़ते चलो। जो था जैसा था वो कल की परिस्थिति थी, अब हिम्मत से आगे बढ़ते चलो। नए वर्ष के नए उमंग भी बहुत अच्छे अच्छे लिखे हैं, चाहे विदेश के बच्चों ने चाहे देश के बच्चों ने। बाप दादा ऐसे बच्चों को यही वरदान देते हैं। इसी हिम्मत में निश्चय में, नशे में अमर भव। बच्चों ने बाबा को लिखा, उसके रिटर्न में बाबा ने निश्चय, हिम्मत और नशे में अमर भव। अमर रहेंगे ना? डबल विदेशी अमर रहेंगे, भारतवासी भी अमर रहेंगे ना? भारत को तो नंबर लेना चाहिए, लेना ही चाहिए। नए वर्ष में क्या मनाते हैं? अब वर्ष को बाबा क्लियर कर रहे हैं। एक तो गिफ्ट देते हैं, दूसरा ग्रीटिंग्स देते हैं, कार्ड देते हैं ना न्यू ईयर का, ग्रीटिंग्स देते हैं और मिठाई खूब खिलाते हैं, नाचते और गाते भी हैं। तो आप सिर्फ बारह के बाद, बाबा की मुरली चल रही है थर्टी फर्स्ट को, बारह के बाद, बारह बजे के, एक दिन नया वर्ष नहीं मनाना। पहली तारीख आई, नया वर्ष हो गया, खाया, ग्रीटिंग्स दिया, खुशी मनाई, तो बाबा कहता है एक दिन नया वर्ष नहीं मनाना, लेकिन ब्राह्मण बच्चों के लिए इस नए युग में हर घड़ी नई है, हर घड़ी नई है। कोई भी घड़ी विशेषता से संपन्न होगी, जो उसमें कोई ना कोई प्राप्ति है। हर श्वास नया है, हर संकल्प नया है। घड़ी, श्वास, संकल्प। इसलिए सदा पूरा वर्ष, फिर से कहता है, एक दिन नहीं, एक सप्ताह नहीं, एक मास नहीं, चार मास नहीं, आठ मास नहीं, तो फिर बारह ही मास। सदा एक दो को दिल खुश मिठाई बांटते रहना। समझा? फिर पूछता है बाबा, बांटेंगे ना, बांटेंगे ना? पहले खुश दिल, अपना खुद का दिल खुश होगा तब दूसरे को दिल खुश मिठाई बांट सकेंगे ना। खुद ही मुरझाए हुए हैं, खुद ही मुंझे हुए, तो दूसरे को क्या बांटेंगे? इसलिए बाबा पूछ रहा है, बांटेंगे ना?
सभी होशियार हैं। बाबा ने देखो रिजर्व दे दिया, सभी होशियार हैं। तो दिल खुश मिठाई बांटना, कोई आपकी दिल खुश मिठाई, और सुनो, कोई आपकी दिल खुश मिठाई अपने स्वभाव के कारण, संस्कार के कारण, समस्या के कारण अगर नहीं भी स्वीकार करे तो, तो बाबा कहता है दिल शिकस्त नहीं होना।
उसका
हमने इतना इसने प्यार से इसके साथ इतना अच्छा ये व्यवहार किया, हम ऐसा करते हैं तो भी ये करता है, उसको बाबा जानता है यही तो हमारे पेपर हैं, इसी में तो पास होना है। अगर नहीं भी स्वीकार करे तो दिल शिकस्त नहीं होना है।
दिल शिकस्त नहीं हो।
आपने बांटी, आपका आज्ञाकारी बनने का चार्ट बाप दादा के पास जमा हो गया। वो ले या ना ले, आपने बाबा की आज्ञा मानी ना कि मुझे हर एक को बांटना है, तो वो बाबा रिटर्न दे रहा है। आपका आज्ञाकारी का चार्ट बाप दादा के पास जमा हो गया। हमें दादियां हमेशा ये पढ़ाती थी कि मार्क्स तुमको कौन देगा, बाबा देगा ना। तो उसके पास मेरा चार्ट जमा है, उसने नहीं भी दिया आत्मा ने तो क्या हुआ, मुझे तो बाबा से मार्क्स लेने हैं ना। तो बाबा ने कहा ये नहीं देखना, मैंने तो दिल खुश मिठाई खिलाई लेकिन ये तो नाराज हो गया। होता है ना कई बार बड़े शुभ भावना से बड़ी अच्छी रीति से बात करते हैं और सामने से उसका जो रिएक्शन आता है ना टोटल नेगेटिव, ना संकल्प में ना मन में ना चित्त में, और ऐसा नेगेटिव उसका ये हो। तो बाबा कहता है ये तो नाराज हो गया। बाबा कहता कोई हर्जा नहीं, वो राज को नहीं जानता है तो नाराज हो गया ना। अब मैं राज को जानने वाली, मैं भी नाराज हो जाऊं, मैंने इसको दिल खुश मिठाई खाई, इसने क्यों नहीं खाई, इतने प्यार से दिया, इतना अच्छा किया तो भी नहीं किया। तो ये पढ़ा रहा है बाबा छोटी छोटी बातें, क्योंकि ये प्रैक्टिकल है, फट से मन के अंदर में इफेक्ट आती है। तो बाबा ने कहा वो राज को जानने वाला नहीं है ना, इसलिए नाराज हुआ है।
कभी नाराज हो नहीं सकते।
हम्म। तो बाबा ने कहा आप तो राज को जानते हो ना, तो ये राज भी जान लो। अब राज सुनो इसमें, हाँ, ये राज भी जान लो, ये हिसाब किताब व समस्या के वश है। समझा? मेरी बात को क्यों उसने स्वीकार नहीं किया? दिल खुश मिठाई थी, अच्छी चीज थी, तो भी उसने उसको रिएक्ट किया। उसका कारण बाबा ने क्या बताया? वह समस्या के वश है। इसलिए फिर से कहता है आप आज्ञाकारी बनो, हमें खिलानी है।
दिल खुश मेरा खिलाना चाहिए।
कितना अच्छा बाबा पढ़ा रहा है। आप आज्ञाकारी बनो। फिर पूछता है ठीक है ना, ठीक है ना, आज्ञाकारी बनेंगे ना? फिर से पूछा आज्ञाकारी बनना है ना? यहाँ तो हाँ बहुत अच्छा करते हैं। अगर आप यहाँ देखो, हाथ भी बहुत अच्छा हिलाते हो, खुश कर देते हो, कांध भी हिलाते हैं, हाथ भी हिलाते हैं, लेकिन बाप दादा तो फिर भी हर बच्चे के ऊपर सदा ही खुश रहते हैं। बाबा नाराज नहीं होता है, यहाँ हाथ हिलाया और वहां जा करके दिल शिकस्त हो गया। बाबा नहीं नाराज होता है, सदा खुश है। जब मेरा बच्चा कह दिया तो जो भी हो, जैसे भी हो, बाप तो देखकर खुश होता ही है। मेरा है ना, मेरा बच्चा कह दिया तो बाप तो खुश होता ही है। बाप ने जो वायदा किया है, कैसे भी लायक बनाकर साथ ले ही जाना है, साथ में चलना है। फिर बाबा पूछ रहे हैं चलने के लिए तैयार हो? तैयारी हो गई चलने की? सभी तैयार हैं? एवर रेडी हैं? अच्छा, एवर रेडी भी हैं, बहुत अच्छा। चलने के लिए एवर रेडी भी हैं तो बाबा कहता है बहुत अच्छा। अब दूसरा पूछता है एवर हैप्पी हैं? एवर हैप्पी हैं? वो चढ़ाव उतार आता है, आज बहुत खुशी है और कल देखो तो आई नहीं रही है, गुम हो गई है। तो बाबा ने कहा एवर हैप्पी भी हैं। और जब माया आ जाएगी तो हाँ नशा गुम।
फिर थोड़ा थोड़ा मन में चिल्लाएंगे। जब माया आएगी तो थोड़ा थोड़ा मन में चिल्लाएंगे, बाबा माया आ गई आ गई। बाबा कहता है चिल्लाना नहीं, उड़ा देना। वो आएगी, आप उड़ा देना। माया नीचे रह जाए और आप ऊपर उड़ जाओ तो माया देखती रहेगी।
ऊपर
अच्छा, तो खुशी में नाचते भी रहना, दिल खुश मिठाई बांटते भी रहना। भले माया जो भी करे, आप खुशी में नाचते रहो और दिल खुश मिठाई बांटते रहो।
नाचते रहना।
साथ में जो भी संबंध संपर्क में आए उनको कोई ना कोई गिफ्ट भी देना, कोई खाली हाथ ना जाए। कौन सी गिफ्ट देंगे? बाबा कहते हैं आपके पास गिफ्ट तो बहुत हैं, गिफ्ट का स्टॉक है, गिफ्ट का स्टॉक है, है तो देने में कंजूस नहीं बनना, समझा? स्टॉक है तो देने में कंजूस नहीं बनना, देते जाना, फराक दिल बनना। अब क्या देंगे गिफ्ट में? किसी को शक्ति का सहयोग दो, शक्ति का वाइब्रेशंस दो, किसको कोई गुण की गिफ्ट दो। इसी चीज की तो आवश्यकता है। शक्ति का दो, फिर गुणों का दो, सहयोग का दो।
गुण।
मुख से नहीं, लेकिन अपने चेहरे और चलन से। यदि कोई गुण व शक्ति इमर्ज नहीं भी हो तो कम से कम छोटी सौगात भी देना जरूर। वो कौन सी? अब छोटी सौगात बता रहा है बाबा, शुभ भावना शुभ कामना। पर भावना ही बदल जाती है ना, भाव भी बदल जाता है। वो बाबा को छोटा लग रहा है। शुभ भावना शुभ कामना, शुभ भावना शुभ कामना करो। ये मेरा सिक्की लदा भाई या बहन सिक्की लदा सोचेंगे तो अशुभ भावना से शुभ भावना बन जाएगी। ये विधि सिखाई। मेरा सिक्की लदा भाई है। भाई बहन लड़ते नहीं हैं, थोड़ी देर के बाद वही एक हो जाते, मेरा भाई है, दूसरा कोई आकर के तो उसका सामना कर लेंगे। तो बाबा ने भी ये विधि बताई, मेरा सिक्की लदा भाई अथवा बहन जब ये सोचेंगे तो अशुभ भावना बदल जाएगी।
इस भाई बहन का भी उड़ती कला का पार्ट हो जाए। उस आत्मा के लिए भावना आए कि इस भाई अथवा बहन का भी उड़ती कला का पार्ट हो जाए। इसके लिए सहयोग व शुभ भावना है। कई बच्चे कहते हैं हम तो देते हैं लेकिन वो लेते नहीं हैं।
सामने वाला लेता नहीं है।
अच्छा, शुभ भावना नहीं लेते, कुछ तो देते हैं ना। चाहे शुभ अशुभ बोल आपको देते हैं, अशुभ वाइब्रेशन देते हैं, अशुभ चलन चलते हैं, तो आप कौन हो? बहुत अच्छा पढ़ा रहा है, इसको समझना। बाबा ने क्या कहा, हम देते हैं, वो लेते नहीं हैं, कुछ तो देते हैं। अशुभ दिया ना, वाइब्रेशन दिया, चलन दी, बोल दिया। तो बाबा ने कहा आपका ऑक्यूपेशन क्या है?
देने का है, लेने का तो है नहीं।
आप विश्व परिवर्तक हो। आपका धंधा क्या है? विश्व परिवर्तक है ना। तो बाबा कहता है विश्व को परिवर्तन कर सकते हो, विश्व परिवर्तक हो, विश्व को परिवर्तन कर सकते हो। और उसने अगर आपको उल्टा बोल दिया, उल्टा चलन दिखाई दिया, तो क्या उसको परिवर्तन नहीं कर सकते? सारे विश्व को कर सकते हो। उस एक आत्मा ने मेरे साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया तो क्या उसको परिवर्तन नहीं कर सकते? हो रहा है महसूस? जब हम इतने विशेष कार्य के निमित्त हैं और सारे विश्व को, प्रकृति को, आत्माओं को, वायुमंडल को सतोप्रधान वाइब्रेशंस देते हैं, तो एक आत्मा अगर रिएक्ट करती है, नहीं रिस्पॉन्स बरोबर देती, तो क्या हम उसको परिवर्तन नहीं कर सकते हैं? बाबा ने कहा पॉजिटिव रूप में परिवर्तन नहीं कर सकते हो, निगेटिव को निगेटिव ही धारण करेंगे कि निगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन कर आप हर एक को शुभ भावना, शुभकामना की गिफ्ट दो। शुभ भावना का स्टॉक सदा जमा रखो और जितनी आत्मिक वृत्ति होगी, ये अभ्यास गहरा होगा, उतना ही वृत्ति में शुभ भावना जागेगी। जिसको बाबा स्टॉक कह रहा है ना, वो स्टॉक जमा होगा।
तो बाबा ने कहा आप दे दो, परिवर्तन कर लो, तो आपका टाइटल जो विश्व परिवर्तक का है वो प्रैक्टिकल में यूज होता रहे, होता जाएगा। और ये पक्का समझ लो, जो हर एक को परिवर्तन कर अपना विश्व परिवर्तक का कार्य साकार में लाता है, सुन रहे हैं ना ध्यान से, क्या पक्का समझ लो, अपने विश्व परिवर्तक का कार्य साकार में लाता है, वही साकार रूप में 21 जन्म की गारंटी से राज्य अधिकारी बनेगा। जो यहाँ ये परिवर्तन का कार्य करेगा वही गारंटी से 21 जन्म की राज्य अधिकारी बनेगा। तख्त पर भले एक बारी बैठेगा, लेकिन हर जन्म में राज्य परिवार में राज्य अधिकारी आत्माओं के समीप संबंध में रहेगा। जैसे परसों की मुरली में बाबा ने कहा, एक सेकंड का कनेक्शन 21 जन्मों के साथ है। ऐसे ये बाबा ने बताया, जब हमने ये श्रेष्ठ कर्म किया, कैसी भी आत्मा उसको परिवर्तन किया, तो उसका परिणाम, उसका रिजल्ट क्या बाबा ने बताया, 21 जन्म के लिए राज्य अधिकारी। कोई 21 जन्म गद्दी पर नहीं बैठेगा, गद्दी पर एक जन्म बैठेगा, लेकिन राज्य और रॉयल फैमिली में हमेशा रहेगा, 21 जन्म तक रहेगा, वो साधारण प्रजा में नहीं जाएगा।
राज परिवार।
तो प्राप्ति भी तो इतनी गहरी है ना, तो उसके सामने अगर हमें थोड़ा सहन करना पड़ा तो क्या बड़ी बात है। बाबा ने कहा, इसलिए सदा अपना ऑक्यूपेशन याद रखो, मेरा कर्तव्य ही है विश्व परिवर्तक, विश्व परिवर्तन करना। दाता के बच्चे हो तो दाता बन देते चलो, तब ही भविष्य में हाथ से किसको देंगे, हाथ से किसको देंगे नहीं, लेकिन सतयुग में जब हम जाएंगे तो हाथ से किसको नहीं देंगे, लेकिन सदा आपके राज्य में हर आत्मा भरपूर रहेगी। यहाँ हम देने का कार्य करेंगे, शुभ भावना दो, सहयोग दो, शक्ति दो, परिवर्तन में, तो बाबा ने कहा वहाँ आपके राज्य में हर आत्मा भरपूर रहेगी।
ये इस समय के दाता बनने का प्रारब्ध है, इसलिए हिसाब नहीं करना। कौन सा? इसने ये किया, इसने इतना बारी किया, कहते हैं ना मैंने किया, उसके बाद इसने ये किया, फिर इसके बाद किया, इसने इतना बारी मेरे साथ में ये किया, मैंने इतना बारी दिया, ये हिसाब नहीं करना। पर हो तो जाता है, आ तो जाता है। तब भी हुआ था, तब मेरे साथ ऐसे हुआ, फिर हुआ उसके बाद ये हुआ, तब भी मैंने इतना अच्छा सहयोग दिया, उस समय भी दिया, कहाँ हमारी वैल्यू है। फिर भी ये समय को वरदान है। वो हमारी बुद्धि छोटी थी जिसके कारण से ये संकल्प आते थे। अब हम बाबा के समीप जा रहे हैं तो हमारे संकल्पों की क्वालिटी भी चेंज हुई। तो बाबा क्या कह रहा है, इसने ये किया, इसने इतना बार किया, मास्टर दाता बन गिफ्ट देते जाओ। और ग्रीटिंग्स क्या देंगे? ये गिफ्ट हुई, ग्रीटिंग्स क्या देंगे? देखो, किसी को भी किसी से प्राप्ति होती है ना, तो उसके मुख से, मन से यही शब्द निकलता है, आपको मुबारक हो। एक दो को खुशी बांटते हो तो कहते हैं मुबारक हो, उत्सव मनाते हैं तो कहते हैं मुबारक हो। कहते ना भाई, दीपावली की सबको बहुत बहुत मुबारक, नए वर्ष की सबको मुबारक। ऐसे जो भी आपके सामने आए तो मुख से ऐसे शब्द बोलो, संकल्प में ऐसे श्रेष्ठ संकल्प हों तो जो भी आपसे मिलेगा वो हर समय दिल से मुबारक व दुआएं अवश्य देगा। जो भी आएगा तो हर समय दिल से व मुख से मुबारक अवश्य देगा। तो सदा ऐसे बोल बोलो, ऐसा संबंध संपर्क में आओ जो दिल से मुख से मुबारक निकले व दुआएं निकले। ऐसा शब्द नहीं निकालो जो मुबारक लायक नहीं हो। हमारे मुख से ऐसा शब्द ना निकले जो मुबारक के लायक ना हो।
एक एक बोल जैसे रतन हो, साधारण बोल नहीं। बाप दादा ने अब तक रिजल्ट में देखा, कल तो बदल जाएगा, लेकिन अब तक देखा कि बोल में जो संयम और स्नेह होना चाहिए वो स्नेह भी कम हो जाता है और संयम भी कम हो जाता है। ये हमारा ध्यान खिंचवाया बाबा ने, इतना प्यार से, इतनी अच्छी विधि से ये कमी महसूस कराई। बाप दादा ने क्या देखा? कम हो जाता है। जब परिस्थिति आती है, बात आती है ना, तो कम हो जाता है। तो बाबा ने कहा इसलिए ऐसा बोल बोलो जो रतन हो। आप स्वयं जब हीरे तुल्य हो तो हर बोल भी आपका रतन समान हो, मूल्यवान हो, साधारण नहीं हो, ना साधारण हो ना व्यर्थ हो, दोनों बातें। और कभी-कभी बाप दादा देखते हैं, फिर बाबा कहता है रिजल्ट सुनाएं, क्योंकि 12 बजे के बाद सब समाप्त करना है ना, उससे पहले बाबा की मुरली चल रही है ना, इसलिए बाबा कह रहा है पुरानी बात की तो रिजल्ट सुनाए ना, उसके बाद तो फिर सब खत्म कर देना है। तो बाप दादा ने ये भी देखा कि कोई कोई बच्चे छोटी सी बात का विस्तार बहुत करते हैं, और ये किसी की नेचर होती है, क्यों कहा, कब कहा, किसके साथ कहा, उसको बुलाओ, उसको पूछो, उसको कहो। अरे छोटी सी बात थी, हो गई, जिसने कहा जैसे किया, भूलो ना, छोड़ो ना। तो बाबा ने कहा छोटी सी बात का विस्तार बहुत करते हैं, और उनको आप उस समय समझाओ बिल्कुल रियलाइज नहीं करेंगे, मैं बिल्कुल राइट हूँ, प्रूफ होना चाहिए, समझा, ताकत भी बोल में प्रूफ होना चाहिए, तब तो पता पड़ेगा झूठ कौन है सच कौन है। उसको पता है कौन झूठ कौन सच, कितना और कितनी बातों को प्रूफ करेंगे, कितना टाइम और एनर्जी लगाएंगे। तो बाबा ने कहा कई बच्चों को छोटी सी बात का विस्तार बहुत करते हैं। इसमें क्या होता है, अब उसकी रिजल्ट सुना रहा है। जो ज़्यादा बोलता है ना, तो जैसे वृक्ष का विस्तार होता है तो बीज छिप जाता है, वो समझते हैं हम समझाने के लिए विस्तार कर रहे हैं, लेकिन विस्तार में जो बात आप समझाने चाहते हो उसका सार छिप जाता है।
विस्तार से।
हम जो चाहते हैं कि विस्तार से ये क्लियर करने से क्लियर हो जाएगा, लेकिन जो मूल बात होती है ना, बाबा ने कहा वो सार छिप जाता है, उसको वो पकड़ता ही नहीं है। दूसरी सारी बातें आएंगी, इसने इसने इसने, वो याद रहेगा, लेकिन जो सार है वो छिप जाता है।
वो छिप जाता है।
समझा इस चीज़ को? ये हम सब के प्रैक्टिकल लाइफ के लिए है, आपके लौकिक जीवन में भी है। तो बाबा ने कहा सार छिप जाता है और बोल वाणी की भी एनर्जी होती है। जो वेस्ट बोल होते हैं तो वाणी की एनर्जी कम हो जाती है। वेस्ट हैं तो उसमें हमारी वाणी की एनर्जी, ताकत नहीं होगी वाणी में, व्यर्थ में। ज़्यादा बोलने वाले के दिमाग की एनर्जी भी कम हो जाती है। समझा? किसी किसी को आधा एक ही बात को फोन में भी तीन बारी चार बारी, अरे ये कह दिया ना, अभी क्या है ना, ये आम थवानु, अरे पर थवानु छे ने, पर बोलने वाले को उसको नहीं पता पड़ता है, उसको क्या लगता है ये कह रहा हूँ ना, मैं सुना रहा हूँ ना। तो बाबा ने कहा तो एनर्जी कम हो जाती है, ज़्यादा बोलने वाले के दिमाग की एनर्जी कम हो जाती है, इसलिए क्या करो, हम्म शॉर्ट और स्वीट, ये दोनों शब्द याद रखो, शॉर्ट स्वीट। और कोई सुनाता है ना तो उसको कह देते हैं मेरे को इतना सुनने का टाइम नहीं है। जब कोई सुनाता है तो सुनाने वाले को कह देते हैं, लेकिन जब खुद सुनाते हैं तो टाइम भूल जाता है। इसलिए अपने खजानों का स्टॉक जमा करो, संकल्प का खजाना जमा करो, बोल का खजाना जमा करो, शक्तियों का खजाना जमा करो, समय का खजाना जमा करो, गुणों का खजाना जमा करो। रोज रात को अपने इन खजानों के बचत का पोता मेल चेक करो। आज हमने कितने खजाने जमा किए, बोल का जमा किया, शक्तियों का किया, गुणों का किया, तो कहता है चेक करो। गुण और शक्तियों से श्रेष्ठ कार्य किया, गुण को कार्य में लगाया, शक्ति को कार्य में लगाया। मेरे में गुण है लेकिन उस गुण को यूज किया, शक्ति है उसको यूज किया।
तो बाबा ने कहा कार्य में लगाया तो सभी संकल्प, समय, गुण, शक्ति, इसका पोता मेल रोज रात्रि को चेक करो, फिर टोटल करो कितना बचत का खाता जमा हुआ। यही बचत स्वयं को भी सहयोग देती रहेगी और औरों को भी देगी। आत्मा में ताकत रहेगी ना, इतनी बचत की हो, गुण शक्ति इन सब का खजाना हो तो आपको भी मदद करेगी, अन्य आत्माओं को भी। तो समझा क्या करना है? सब पूछते हैं ना क्या करना है, तो अब ये करना है। सुना दिया सब बाबा ने, ये करना है। ग्रीटिंग्स भी लेना है, गिफ्ट भी देनी है, जमा भी करना है और मेहनत को भी छोड़ना है। ये सब कुछ जमा करना है, मेहनत को छोड़ना है। जब बचत के ऊपर अटेंशन देंगे तो मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। मेहनत मुक्त वर्ष धूमधाम से मनाएं, वेस्ट और निगेटिव वर्ष मुक्त वर्ष मनाएं। बाप दादा मुक्ति वर्ष की रिजल्ट अभी नहीं पूछ रहे हैं, बाप दादा को याद है, रिजल्ट लेंगे। जो मुक्ति वर्ष मनाया तो बाबा ने होमवर्क दिया था कि बाबा उसकी रिजल्ट लेंगे, लेकिन बाबा ने कहा अभी नहीं लेते हैं, छः फिर बाबा रिजल्ट लेंगे। छः मास मनाया, आधा मनाया, पूरा मनाया, ये हिसाब फिर लेंगे। अच्छा, चारों ओर के अति स्नेही समी ब्राह्मण आत्माओं को नवयुग के रचता का मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। ये घड़ी है विदाई और बधाई की। बारह बजे से पहले का जो समय है तो ये है विदाई और नए वर्ष के बधाई की। संगम है पुराने वर्ष की विदाई नए वर्ष के साथ साथ, नए वर्ष के साथ साथ पुरानी बातें, पुरानी समस्याएं, पुराने संस्कार। तीन बातें रिपीट करो जयंती भाई, तीन बातें रिपीट करो। समस्या, तो बाबा ने कहा पुरानी बातें, पुरानी समस्याएं, पुराने संस्कार, सबको विदाई। अच्छा, हर एक के पास कोई ना कोई समस्या है तो उस पुरानी समस्या को भी विदाई।
उमंग, नए उमंग उत्साह संपन्न वर्ष को मुबारक के साथ बधाई भी है। इस वर्ष को सदा मेहनत मुक्त वर्ष मनाना है। इस वर्ष को सदा स्व और सर्व को निर्विघ्न भव के वरदान से मनाना है। इस वर्ष को सदा विजय हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। इस निश्चय और नशे को, बाबा ने लंबा कहा, इस वर्ष को सदा विजय हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। इस निश्चय और नशे को सदा हर कर्म करते हुए इमर्ज रखने का वर्ष है। हर कर्म करते हुए ये इमर्ज रहे। क्या इमर्ज रहे? विजय हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। इस वर्ष में हर एक को बाप दादा और दादियों द्वारा नंबर वन जाने का इनाम व गिफ्ट लेनी है। इसके लिए सभी विदेशी व भारतवासियों को नंबर वन का निश्चय रख आगे बढ़ना और बढ़ाना है। तो बहुत बहुत याद प्यार सहित सब प्रकार की मनसा से, वाचा से, सब रूप से बाप दादा पदम गुणा मुबारक दे रहे हैं। अभी एक सेकंड सभी पावरफुल संकल्प से बाबा कह रहा है उसको ध्यान से सुनना और अंदर में इसको इमर्ज करो। ये बाबा ने कहा अभी सभी एक सेकंड में पावरफुल संकल्प से, दृढ़ता से पुराने वस्तुओं को, पुराने वर्ष को, पुरानी बातों को सदा के लिए विदाई। बाबा ने कहा श्रेष्ठ संकल्प करो, बारह से पहले करा रहा है ना, और संकल्प पावरफुल, दृढ़ता से क्या कहा? पुराने वस्तुओं को, पुराने वर्ष को और पुरानी बातों को सदा के लिए विदाई। एक सेकंड सभी दृढ़ता सफलता है, इस दृढ़ संकल्प में स्थित हो जाओ। कौन सा संकल्प कहा? दृढ़ता सफलता है। तो एक सेकंड हम बाबा से इस संकल्प में वो शक्ति लेंगे।
ओम शांति। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते नमस्ते। आज का वरदान है टेंशन से परेशान दुखी आत्माओं को हिम्मत देकर आगे बढ़ाने वाले मास्टर रहम दिल भव। वर्तमान समय बहुत सी आत्माएं अंदर टेंशन से दुखी परेशान हैं, विचारों में आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं है। आप उन्हें हिम्मत दो। जैसे किसको टांग नहीं होती है तो लकड़ी की टांग बना कर देते हैं तो चलने लगता है। ऐसे उन्हें हमें क्या देना है? हिम्मत की टांग देनी है। ऐसे आप उन्हें हिम्मत की टांग दो, क्योंकि बाप दादा देखते हैं अज्ञानी बच्चों का अंदर क्या हाल है। सारे बेहाल हैं, दुखी हैं। बाहर का शो बहुत अच्छा है, टिप टॉप हैं, लेकिन अंदर से बहुत दुखी हैं। तो मास्टर रहम दिल बनो। स्लोगन है, निर्माण बनो, कोमल नहीं, निर्माणता ही महानता है। आज मास का तीसरा रविवार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। सभी ब्रह्मावत संगठित रूप में साय साढ़े छः से साढ़े सात बजे तक अपने विशेष लाइट माइट स्वरूप में स्थित हो ज्ञान सूर्य बाप की किरणों के नीचे बैठ पूरे ग्लोब को शांति, शक्ति और पवित्रता की सकाश देने की सेवा करें।
आज का स्वमान है मैं मिलनसार हूँ। बाप दादा ने देखा कि हर एक बच्चे की नेचर तो अपनी अपनी है, लेकिन सर्व बातों में, संबंध में, मनसा में विजयी और सफल वाणी में मधुरता तभी आ सकती है जब नेचर इजी हो। भले हर एक की अपनी अपनी नेचर है, लेकिन सर्व बातों में, मनसा में, वाणी में सफलता ये सब तभी आ सकती है जब नेचर इजी हो। अलवेली नेचर नहीं। इजी का मतलब वो भी क्लियर किया, अलवेलापन नहीं है, या इजी है हम तो कर लेंगे, आराम से करते हैं।
अलबेला।
किसी किसी का नेचर आराम से करते हैं, कर देंगे, लेकिन वो भी बाबा को पसंद नहीं था। दादियाँ भी बहुत एक्यूरेट, करना माना करना, अभी करना तो अभी करना, एक्यूरेट।
एक्यूरेट।
तो बाबा ने कहा इजी नेचर अर्थात, अब उसकी परिभाषा बाबा दे रहे हैं, जैसा समय, जैसा व्यक्ति, जैसा सरकमस्टांस, उनको परखते हुए अपने को इजी कर देना। समझा? समय, व्यक्ति और सरकमस्टांस, उनको देखते अपने को इजी कर देना, इजी अर्थात मिलनसार। ओम शांति। आज।